कई बार लोग ऐसा महसूस करते हैं, काफी मेहनत और प्रयतन के बाद भी धन के आगमन पर जैसे रोकसी लग गई हो, कभी मेहनत के अनुसार आपको पैसे नहीं मिलते, या फिर आया हुआ धन न जाने किस रास्ते निकल जाता है आपको इसका अंदाजा भी नहीं लगता, इस बिना सनान किये किचन में जाते हो, तो इससे अननपूर्णा देवी का अपमान हो, दो, केले के पेड में जल चढ़ाएं, केले के पेड का अपमान नहीं करना चाहिए, इस पेड में भगवान विश्णू और देवी लक्षमी निवास करते हैं, हर दिन केले के पेड में जल चड़ाएं और घी का दिया जलाएं तो मा लक्षमी की कृपा आप पर बनी रहेगी। तीन, नहाना घर की सफाय के बाद महिला को तुरंट स्नान करना चाहिए। देर से स्नान करने से घर में दरिद्रता आती है इस कारण लक्षमी मा रूट सकती है। चार, अपनी तिजोरी में नौ लक्षमी कारक कोडियां और एक तामबे का सिक्का रखने से आपकी तिजोरी में धन हमेशा भरा रहेगा। पांच, भोजन करने से पहले कुत्ते या गाय के लिए एक रोटी निकाल दे। आपको कभी भी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा।